Hello दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है DCM Shriram industry limited. ठीक है, जहाँ पर दूसरे लोग डीसीएम जो एक दूसरा शेयर है, आप देखोगे DCM Shriram केवल इंडस्ट्री नहीं, केवल DCM Shriram वो खरीदने में लग रहे थे और वो यहाँ पर आप देखोगे तो केवल कंसोलिडेशन मोड पे था, पैसे नहीं बनाए। वहीं पर ही हमारा ध्यान एक पर्टिकुलर शेयर पे था जहाँ पर हमने अच्छे खासे पैसे यहाँ पर बनाए भी है। ठीक है, अभी की बात डिस्क्लेमर कहूँ तो कुछ लोगों के पास ये अभी भी हो सकता है जो जिन्हें मैंने इन्फॉर्म किया है और हमने यहाँ पर स्विंग करके ऑलरेडी एग्जिट कर चुके हैं। ठीक है ना, तो मेरे पास ऑलरेडी ये शेयर नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा। तो DCM Shriram की हम बातें करेंगे, जानेंगे इस पर्टिकुलर शेयर के रिलेटेड और लेवल से रिलेटेड जानेंगे, बट याद रखिएगा बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। चीज़ों को यहाँ पर केवल सीखने के पर्पज से आपको लेना है और सीखने के लिए क्या करना है, सीखने के लिए आपको वीडियोस देखने हैं। जब आप वीडियोस देखेंगे तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि आप किस तरीके से रिसर्च करके यहाँ पर अच्छे खासे स्टॉक्स को यहाँ पर ढूंढ सकते हैं। आपको पता चलेगा कि हमारी एक्यूरेसी क्या है कि हम यहाँ पर स्टॉक्स देते हैं और वो शेयर भागते हुए नजर आते हैं, उस, उसके पीछे का रीजन क्या है। ठीक है, बाकी हम यहाँ पर NISM certified research analyst equity derivative है यहाँ पर। ठीक है, और अब वो जल्दी यहाँ पर इस साल के अंत तक यहाँ पर लाइसेंस भी ले लिया जाएगा। बाकी अगर किसी को सीखना है तो वीडियोस में जाके देखिए, सीखिए, और किसी को रियल में इंटरेस्टेड है और बारीकियां सीखनी है, क्यों क्या कैसे के जवाब चाहिए ना, कि शेयर क्यों भागते हैं, शेयर क्यों गिरते हैं, इसके पीछे का पूरा रीजन क्या है। अगर आप टाइम दे सकते हो ना और STOCK MARKET को करियर के रूप में देखना चाहते हो तो this is the best course है ना, जहाँ पर आपको सब कुछ सिखाया जाएगा। ठीक है, basics to advance technical research, fundamental क्यों लेना है, कब लेना है, किस लिए लेना है, वो सारे क्वेश्चंस के आपको आंसर मिलेंगे। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का कोर्स है। ठीक है, थोड़ा सा महंगा आपको नजर आएगा, बट आप जब मेरे को ज्वाइन करोगे ना, ठीक है ना, तब उसका भी रास्ता मैं आपको कुछ ना कुछ बता दूंगा। तो एक बार ज्वाइन करके देखिए, बात करके देखिए, तो आपको सिंपल समझ में आएगा। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes आपको दिए जाएंगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven को पे कॉल करिए, मैसेज करिए, व्हाट्सअप करिए, ताकि आपको यहाँ पर इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिल सके। बाकी किसी को काम करना है, कोर्स में इंटरेस्टेड नहीं है, कोर्स नहीं कर पाता just because of some reason, ठीक है, ए बी सी डी, तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, इन नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हो। पोर्टफोलियो बड़ा है, तीन लाख, चार लाख, पचास लाख, एक करोड़, तो आप यहाँ पर कांटेक्ट करें, साथ में काम करके देखिए। ठीक है, अगर आपको रिजल्ट मिलता है तो आप कैरी ऑन करिएगा, बात करके देखिए, बात करने का कोई चार्जेस नहीं है। बाकी आगे बढ़ते हैं, जानते हैं। तो DCM Shriram, जहाँ श्रीराम इंडस्ट्री की हम यहाँ पर बातें करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए DCM Shriram industry invest forever, ठीक है ना, ये हमारा सब्सक्रिप्शन है यहाँ पर ट्रेडिंग व्यू पे, तो उससे रिलेटेड है। तो यहाँ पर देखिए एक सौ पाँच रुपये पे जब ये शेयर था ना, ठीक है, और प्लस में 105 क्या कहूँ, नाइन्टी रुपीज़ में मैंने इसमें एंट्री ली थी, ठीक है, टू बी वेरी फ्रैंक। तो नाइन्टी रुपीज़ से मैं इसे अगर कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पर आप देखिएगा DCM Shriram industry tomorrow again may think for entry, है ना। तो यहाँ पर ये सब चीज़ आप देख सकते हैं, ये हमारा ग्रुप है। तो DCM tomorrow again may think about entry, है ना। तो हमने ये शेयर को यहाँ पर बताया है, दोबारा एंट्री की बातें हो रही है, तो मतलब क्या है कि हम एक बार और एंट्री लेके यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर चुके थे, तो 90 पे एंट्री लेके, ठीक है ना, यहाँ पर छोटे छोटे स्विंग जिसे कहते हैं ना, वो स्विंग हम यहाँ पर कर चुके थे और दोबारा एंट्री हमने दो तीन बार इसमें लेके पैसा बनाया, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। बाकी DCM Shriram की बात करें तो अभी 216 और 228 का हाई, तो ये मेरा बताने का मतलब क्या है कि हमने यहाँ पर बताया, ठीक है, और ये टाइम कौन सा चल रहा है, ये चल रहा है लगभग अगस्त के आसपास का, ठीक है, और अगस्त में आप देखोगे अगस्त से लेके अभी तक तो लगभग लगभग छः सात महीने हुए, सात महीने के अंदर अंदर पैसे क्या हो गए, डबल। तो इसी से रिलेटेड हम यहाँ पर पूरा काम करते हैं, ठीक है ना। जो हम यहाँ पर भी जो मैं कोर्स से रिलेटेड बात कर रहा था या साथ में काम करने की बात कर रहा था, वो हम यहाँ पर एग्जैक्टली इसी तरीके से काम करते हैं, ठीक है। कोर्स में आपको पता चलेगा क्यों, क्या, कैसे के जवाब मिलेगा कि क्यों मैं यहाँ पर री एंट्री के बारे में बातें कर रहा हूँ, क्यों मैं यहाँ पर इस शेयर को लेने की बातें कर रहा हूँ और आगे क्या है वो सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। तो जानते हैं, सबसे पहले कंपनी की बात करें तो कंपनी का क्या है, कंपनी यहाँ पर sale, sales of sugar, alcohol, power generation, power, chemical, stone and industrial fibre से रिलेटेड कंपनी काम करती है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं शुगर एंड डिस्टिलरी की बात करें तो लगभग sixty eight percent, sixty one percent जो बिजनेस है वहीं से ही आता है, ठीक है ना। डिस्टिलरी का मतलब क्या है, सिंपली यहाँ पर जो अल्कोहल का बिजनेस है, यहाँ पर देखिए रेयर बिजनेस से 21% का यहाँ पर बिजनेस आता है, 18% केमिकल से आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कैपेसिटी एक्सपेंशन एंड ऑल सबसे रिलेटेड यहाँ पर इनसे बात करिए। आप चाहो तो इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए, जब वेबसाइट पर विजिट करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि एग्जैक्टली कंपनी ये क्या क्या करती है, किस चीज़ से रिलेटेड यहाँ पर बिजनेस करती हुई दिखाई देती है। और DCM Shriram और ये लगभग एक ही कंपनी है, ये सब्सिडरी कंपनी है उसकी, इस चीज़ को याद रखिए। अब देखिए मार्केट कैप अठारह सौ तिरासी करोड़। अब जब मैं बात कर रहा हूँ इस शेयर की, जब हमने यहाँ पर बातें करी थी तो लगभग लगभग ये शेयर की 800 करोड़ के आसपास का यहाँ पर मार्केट कैप था, ठीक है, कम ही होगा बल्कि 800 करोड़। तो जब पैसे बनाने की बात होती है ना, तो मैं हमेशा कहता हूँ कि ब्लू चिप्स में पैसा नहीं बनेगा, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूँ कि अगर आपको रिटर्न ज़्यादा चाहिए तो आपको स्मॉल कैप में काम करना पड़ेगा, और स्मॉल कैप में भी ऐसा नहीं कि आप गधों को पिक करो, स्मॉल कैप में काफ़ी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर रहते हैं, उन्हें आप पिक करोगे ना तो पैसा बनेगा। और फंडामेंटल कैसे, टेक्निकल कैसे यहाँ पर पता करते हैं, वो इस कोर्स में हम यहाँ पर बताते हैं। तो 1800 करोड़ की कंपनी है, स्मॉल कैप यहाँ पर ये शेयर है। हमारे चैनल का नाम भी I am small cap investor है। पी की बात करें 17 इंडस्ट्री का पी बारह है, तो आपको अभी ये महँगा नजर आएगा।
ठीक है ना। बट याद रखिए पी ज़्यादा है तो शेयर नहीं भागेगा, पी कम है तो शेयर भागेगा, ऐसा किसी भी बुक में नहीं लिख रहा है, ठीक है। और बुक में लिखा भी रहे, ठीक है ना, तो याद रखिएगा प्रैक्टिकल में कुछ अलग ही काम होता हुआ दिखाई देता है। बहुत सारे लोग आपको पी के बेसिस पे पढ़ाते हुए दिखाई देंगे, आर ओ सी आर ओ ई का ज्ञान देते हुए नजर आएंगे, बट याद रखिएगा R O C, R O E, P, market cap, book value, intrinsic value, face value, ये सब नथिंग है, ठीक है ना। STOCK MARKET में जब एंट्री करोगे तो इनका प्रैक्टिकल वे में कोई भी मतलब नहीं रहेगा, बिल्कुल भी मतलब नहीं रहेगा। केवल सीखने के पर्पज से अलग चीज़ है, बट जब प्रैक्टिकल करने उतरोगे तो जो थ्योरी होती है ना वो प्रैक्टिकल से बहुत अलग होती है, इस चीज़ को याद रखिएगा। आर ओ सी आर ओ ई ठीक नहीं है, ठीक है। पी फेस वैल्यू की बात करें, दो का फेस वैल्यू है, 46% का डिविडेंड है, है ना। इंट्रिंसिक वैल्यू 141 के आसपास थी, ठीक है। शेयर अच्छा खासा यहाँ पर है, इंट्रिंसिक वैल्यू के आसपास ये शेयर चल रहा था जब हमने यहाँ पर पहली बार एंट्री करी थी। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न अच्छा नजर आता है, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो किस तरीके से भागता हुआ नजर आया, तो वन वे रैली भी होती हुई नजर आई है। क्या ऐसी कंपनी को दोबारा चूज करना चाहिए, वो सब चीज़ का जवाब यहाँ पर मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखिए सबसे पहले कंपनी के रिजल्ट, कंपनी के रिजल्ट आप देखोगे तो कंपनी के रिजल्ट अच्छे आते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। सेल्स साइड यहाँ पर ईयरली क्वार्टरली बेस पे घटी है, but just because of expansion यहाँ पर इनके एक्सपेंसेस भी कम हुए तो उसकी वजह से इनका जो ईयरली बेसिस पे जो नंबर है, ठीक है ना, on the margin side as well as as the operating profit side है ना, वो यहाँ पर बढ़ता हुआ नजर आया है। कंपनी का ईयरली बेसिस पे नेट प्रॉफिट और ईपीएस भी बढ़ा है, बट क्वार्टरली बेस पे आप देखोगे, ठीक है ना, तो बढ़ता हुआ नजर आया है, बट चीज़ें क्या है थोड़ी सी डल होती ही नजर आई है, ठीक है। और अगला क्वार्टर में भी थोड़ा चैलेंजेस वाला रह सकता है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रख के, ठीक है ना, आगे आपको क्या करना है, काम करना है। अब आप सोचोगे सर अभी क्यों वीडियो बना रहे हो, पहले क्यों नहीं बनाई, तो देखिए पहले बना आ, हम ऑलरेडी ले जो चीज़ मैंने ले रखी है उससे रिलेटेड मैं आपको वीडियो बना के नहीं बताना सक, बता सकता। बाकी दूसरी चीज़ की हम बात करें तो यहाँ पर जो आपको एंट्री है, एग्जिट है, वो आपके हिसाब से देखनी है, सिखाने का पर्पज है, ठीक है ना। क्यों 90 रुपीज़ पे एंट्री ली थी, ठीक है ना, अभी क्या ये मुश्किल है, क्या यहाँ पर है, लेवल्स क्या रहेंगे, वो बताने का मकसद है ताकि आप सीख सको, ना कि यहाँ पर एंट्री और एग्जिट की बातें कर रहा हूँ मैं, कि यहाँ पर आप एंट्री लो पैसे बनाओ, ये कोई बात ही नहीं कर रहा हूँ मैं, तो इस चीज़ को याद रखिएगा। दूसरी बात करें ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, ठीक है, घाटे से कंपनी प्रॉफिट में आई है, ऑल टाइम हाई पे, रिजर्व्स कंपनी के लगातार बढ़ते हुए नजर आए हैं, बोरिंग की बात करें वो कम हुई है, तो ये सारे क्या है पॉजिटिव फैक्टर है। तेरह करोड़ रुपए लगभग वर्क इन प्रोग्रेस में लगा रखे हैं, ठीक है, जिसका फायदा ऑलरेडी यहाँ पर शायद हो चुका होगा, ठीक है। अभी ये अपडेटेड नहीं है क्योंकि ये सितंबर का डेटा है। यहाँ पर हम बात करें कंपनी का कैश भी है, और चीजें देखिए तो कंपनी ने दिसंबर में भी एज it is अपनी होल्डिंग रख रखी है, ठीक है। एफ आई ने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है। डी आईज की बात करें एज it is बने हुए seven point seven eight percent के साथ, जिनमें एल आई सी और यहाँ पर अबाकस इमर्जिंग ये जो कंपनी है इन्होंने ले रखा है। पब्लिक के पास 40 परसेंट है, कम होते हुए नजर आ रहे हैं, जो कि पॉजिटिव चीज़ें मैं यहाँ पर कहता हूँ, बट बहुत सारी चीज़ें और भी देखनी पड़ती है। ऐसा नहीं कि आंख बंद करके आप यहाँ पर शेयर को यहाँ पर बाई करिए और सेल करिए, ठीक है। तो फंडामेंटल कैसे नजर आ रहे हैं? फंडामेंटल यहाँ पर ठीक नजर आ रहे हैं, बट स्टिल कंपनी का जो जिस तरीके से गिरावट हुई है ना सेल्स में, तो जब सेल्स में गिरावट होती है तो हो सकता है कि आगे चल के कंपनी का कंपनी यहाँ पर परफॉर्म ना करे, और अगर कंपनी परफॉर्म नहीं करेगी तो ऑब्वियस सी बात है शेयर प्राइस क्यों भागेगा, उस चीज़ को भी आपको देखना होगा, ठीक है। यहाँ पर देखें तो शेयर ऑलरेडी टॉप पे चल रहा है, हाई बना चुका है, ठीक है। क्या अभी लेना चाहिए या बेचना चाहिए, उससे रिलेटेड मैं जवाब दूंगा। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखना है, ठीक है ना। सीखने के लिए बता रखा है क्या करना है आपको, इन नंबरों पे कॉन्टैक्ट करना है, कोर्स से रिलेटेड और साथ में काम करने के से रिलेटेड बातें कर सकते हैं आप कॉल करके। यहाँ पर देखिए शेयर ने अच्छी खासी तेजी दिखाई है, ठीक है। नाइन्टी रुपीज़ से जब मैं यहाँ पर बातें कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पर ही एक अट्रैक्शन था जहाँ पर आपको लेना चाहिए था, आपने लिया होता, यहाँ पर पैसे आपके बने होते। अभी क्या है, क्या अभी ले सकते हैं? तो देखिए ले तो सकते हैं, ठीक है ना। अब याद रखिए बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है, सिंपली लेवल बता रहा हूँ, ले तो सकते हैं, बट एक छोटा सा रिस्क लेना पड़ेगा। और रिस्क क्या है? रिस्क है सोलह रुपए का, लगभग लगभग दस परसेंट का डाउन साइड, ठीक है। दो सौ रुपए के आसपास का एक स्टॉप लॉस आता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। और बिल्कुल और छोटा स्टॉप लॉस बता दूं तो मैं आपको बताऊंगा दो सौ आठ रुपए, दो सौ आठ रुपए के नीचे अगर चीजें आई तो यहाँ तक आएगी और उसके बाद चीजें और नीचे आ सकती है। तो अभी थोड़ा सा रिस्की है, बट यहाँ पर बेकार भी नहीं है चार्ट, चार्ट काफी अच्छा यहाँ पर नजर आता हुआ दिखाई देता है। बाकी हम बात करें जैसे ये शेयर अपना ऑल टाइम हाई को निकालेगा जो कि दो सौ अट्ठाईस रुपये है, तो शेयर सबसे पहले यहाँ पर दो सौ इकतीस, फिर लगभग दो सौ अस्सी रुपये और फिर तीन सौ तीस और लगभग साढ़े तीन सौ रुपये की जर्नी भी तय कर सकता है। तो अपसाइड यहाँ पर नजर आती है, बट कुछ चीज़ें जैसे कि मैंने बताया कंपनी की सेल्स कम होती हुई नजर आई है। अगर कंपनी यहाँ पर परफॉर्म नहीं करेगी तो हो सकता है क्योंकि इतनी बड़ी तेजी के बाद ना जब कंपनी परफॉर्म नहीं करती तो गिरता हुआ भी नजर आता है शेयर। तो उस चीज़ को भी आपको देखना है कि अगर कंपनी ने अगली बार रिजल्ट अच्छे पेश नहीं किए तो ये शेयर जो अभी इस तरीके से भाग रहा है उसी तरीके से नीचे भी आ सकता है। सो टाइम पे लेना और टाइम पे लेने के बाद प्रॉफिट बुक करना वो एक कला है, जो कि मैं आपको बार-बार कहता हूँ कि यहाँ पर इस कोर्स में मैं सिखाता हूँ, साथ में काम करते हुए उन्हें मैं बताता हूँ, ठीक है ना। जो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनसे मैं यहाँ पर बातें करता हूँ तो मैं उन्हें बताता हूँ कि प्रॉफिट भी साथ-साथ बुक करना है। ऐसा नहीं कि आप यहाँ पर से एंजॉय कर रहे हो, पैसा बनाया और वो पैसा दोबारा कुछ दिनों बाद देखते हो तो दोबारा उसी लेवल पे आ गया, तो फिर उसका आपका कोई मतलब नहीं बनेगा, ठीक है ना। अपॉर्चुनिटी बहुत है, एक में पैसा बना, दूसरे में एंट्री करी, दूसरे में पैसा बनाया, तीसरे में एंट्री करी, फिर चौथे में एंट्री करी, इसी तरीके से जब करोगे तो आपकी कंपाउंडिंग भी होती हुई नजर आएगी और आपके पैसे भी बनते हुए नजर आएंगे। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करें, नंबरों को नोट करें, साथ में काम करें और कोर्स करके सीखे। जब सीखेंगे तो पैसा अपने आप बनेगा, आज नहीं तो कल बनेगा। Thank you so much, God bless.